नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं कि आपको कभी भी Google के ऊपर भूल कर भी इन पांच चीज़ों को कभी नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अगर आप भी Google पर इन तरह की चीज़ें को करते हैं तो आप बहुत परेशानी में पड़ सकते हैं। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आप एंड तक देखिए। यहाँ पर मैं आपको बहुत ही काम की चीज़ बताने वाला हूँ कि आपको Google को सोच समझ कर चलाना चाहिए और इन पाँच चीज़ों को हमेशा Google पर करने से बचना चाहिए। दोस्तों, वो क्या पाँच चीज़ें हैं, यहाँ पर हम इस बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली जो चीज़ है वो आपको ये करना है कि Google पर आपको कभी भी किसी की भी आईडी सर्च करने से आपको बचना चाहिए। दोस्तों, हमारी ये आदत होती है कि हम अपने यार दोस्त या अपने किसी भी सेलिब्रिटी की आईडी जो है Google पर सर्च करते हैं, उसके बारे में हम जानकारी जानना चाहते हैं। लेकिन इससे होता क्या है, उस आईडी के लिए तो आप स्ट्रेंजर के तौर पर ही रहते हैं, तो Google भी आपको कुछ टाइम बाद अगर आप लगातार इस तरह के काम करते हैं तो आपको एक स्ट्रेंजर समझने लगता है। तो दोस्तों, यहाँ पर Google आपकी बहुत सारी सर्विसेज को बंद भी कर सकता है और आपका Google अकाउंट भी ब्लॉक कर सकता है। दोस्तों, दूसरा बात जो आपको ध्यान देने की यह है, वो आपको ये हमेशा ध्यान रखना है कि आपको कभी भी Google से म्यूज़िक जो होते हैं, जो फ्री के जो म्यूज़िक आप डाउनलोड करते हैं, उनको करने से बचना चाहिए। अगर आपकी कोई आप किसी पे ट्रस्ट करते हैं, आपने किसी पर रजिस्ट्रेशन किया हुआ है, बहुत अच्छी अगर साइट है या थर्ड पार्टी कोई ऐप है तो आप वहाँ से म्यूज़िक डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप फ्री के जो म्यूज़िक डाउनलोड करने से हमेशा आपको बचना चाहिए, क्योंकि आज के टाइम में कुछ भी फ्री में नहीं मिलता। जैसे ही आप कोई म्यूज़िक डाउनलोड पे करने के लिए लिंक पर क्लिक करते हैं तो वहाँ पर तरह तरह के मेलवेयर और वायरस आपके फ़ोन के अंदर भेज दिए जाते हैं। दोस्तों, इससे आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। दोस्तों, तीसरी चीज़ क्या है, आपको Google से कभी भी किसी भी तरह की इमेज जो है वो डाउनलोड करने से ही बचना चाहिए, क्योंकि Google पर जो इमेज जो मौजूद होती हैं वो कॉपीराइटेड होती हैं। मान लीजिए आपने Google से कोई इमेज डाउनलोड कर ली और उसको अगर कहीं पे भी आपने यूज़ कर ली और अगर वो उनके नोटिस में आ गया तो आप कोर्ट कचहरी के चक्कर में भी पड़ सकते हैं। दोस्तों, ये बहुत छोटी सी चीज़ होती है कि Google से आपने फ़ोटो डाउनलोड की और उसको कहीं भी यूज़ कर लिया, लेकिन इससे आपको कोर्ट के चक्कर या जेल भी हो सकती है। दोस्तों, चौथी आपको इस चीज़ के ऊपर ध्यान रखना है कि आपको कभी भी Google पर आपको बहुत सारे लकी ड्रॉज या बहुत सारी आपको इनाम से जुड़ी हुई या क्विज़ कॉन्टेस्ट की तरह भी आपको यहाँ पर इस तरह के लिंक भी मिलते हैं, तो आपको कभी भी उसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं करना चाहिए। आप जैसे भी आपको लकी ड्रॉ या कोई भी क्विज़ कॉन्टेस्ट के आपको लिंक मिलेंगे, आप जब उन पर क्लिक करेंगे आप रजिस्ट्रेशन मांगा जाएगा, आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो आपके फ़ोन के अंदर भी बहुत सारी कुकीज़ को भेज दिया जाएगा, बहुत सारे मेलवेयर या जो वायरसेस होते हैं उनको भी आपके फ़ोन के अंदर ज़बरदस्ती इंस्टॉल करवा दिया जाएगा और आप उसके बाद कुछ नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, अगली बात को आपको ये ध्यान रखना है कि आपको कभी भी Google के ऊपर अपनी फ़ोटोज़ स्टोर करने से आपको बचना चाहिए। मैं पर्सनली ये चीज़ मानता हूँ कि Google के ऊपर बहुत सारे लोग जो हैं अपनी फ़ोटोज़ सेव करके रखते हैं, लेकिन हमें उससे बचना चाहिए। दोस्तों, इस वीडियो के बाद मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद आप यूट्यूब पर ही आप सर्च कर लीजिएगा ऑनलाइन जॉब या Online Job Work लिख के अगर आप टाइप करेंगे तो उसमें बहुत सारे आपको ऐसी वीडियोज़ भी मिलेंगी जिसके थंबनेल पे बहुत सारी लड़कियों की जो इमेजेस है वो यूज़ की गई हैं, जहाँ पर उसमें तरह तरह के मैसेजेस टाइप किए हुए हैं कि आप ये काम करिए, वो काम करिए, और बिना मतलब में उनके फ़ोटोज़ जो हैं वो वहाँ पर मिसयूज़ किया गया है। तो इस तरह के भी मिसयूज़ आपकी फ़ोटो के साथ हो सकते हैं अगर आप Google पर अपनी इमेजेस सेव करके रखेंगे तो। दोस्तों, जो सबसे आपको एक मेन चीज़ से जो बचना है वो ये कि आपको कभी भी Google के ऊपर पॉर्न नहीं देखना चाहिए, यानी जो गंदी जो वेबसाइट होती हैं उनको देखने से आपको हमेशा बचना चाहिए, क्योंकि जैसे ही आप किसी भी पॉर्न साइट के ऊपर जाते हैं वहाँ पर अगर आप किसी वीडियो या लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं तो इतने में जैसे ही आप कोई वीडियो या कोई भी क्लिप देखेंगे इतनी देर में आपके पूरे फ़ोन का डाटा दूसरी तरफ ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। दोस्तों, आपको इन चीज़ों को ध्यान रखना है अगर आप Google को यूज़ करते हैं। दोस्तों, Google एक बहुत ही काम की चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है, इसको आप अच्छी बातों के लिए ही यूज़ कीजिए, तभी आपको इसका फ़ायदा मिलेगा, नहीं तो इसके दुष्प्रभाव भी हो सकते हैं। तो दोस्तों, ये कुछ ज़रूरी पॉइंट्स थे जो हमें Google के ऊपर हमेशा करने से बचना चाहिए। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आपके कोई सवाल हो तो हमसे पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।